हेलो यूल दिस इस महेश कुमार और आप सबका स्वागत है आपके अपने यूटीब चैनल जैनिपक्स एजुकेशन पर नेताजी सुभाश चंद्र बोस आज हम अपने इस वीडियो में स्टड़ी करने जा रहे हैं नेताजी सुभाश चंद्र बोस के बारे में इनका जन 23 जनवरी 1897 को उडिसा के कटक में एक संब्रांत बंगाली कायस्थ परिवार में हुआ था 13 भाई बेनों में 9 तता 6 भाईयों में सबसे छोटे सुभाश सबके दुलारे थे वा पढ़ने लिखने में शुरू से ही बहुत खोश्यार थे पिता जो की सोयम एक नामी वकील थे ने अंग्रेजी भाशा के महत्व को समझते हुए सभी बच्चों को अच्छे से अच्छे अंग्रेजी माध्यम के स्कूल्स में एड्मिशन दिलाया जिससे की उनकी स्पोकेन इंग्लिश फ्लूएंट और फ्लॉलेस हो जाए और उन्हें अंग्रेजी राज में अच्छे से अच्छे पदों पर नौकरी मिल सके लेकिन भाग्य में कुछ और ही मन लिखा था बड़े भाई शरत चंद्रबोस जो की एक प्रिसिद वकील वैसोतंतरता सेनानी थे के रास्ते पर ही सुभास चंद्रबोस भी चल पड़े भगवत गीता रमायन वै विवेकानन जी के आदर्शों से प्रेरित सुभास चंद्रबोस को अपने धर्म संस्कृति वैदेश से बहुत प्यार था और इसका नमूना तब देखने को मिला जब 1916 में कलकत्ता यूनिवस्टी के एक गोरे प्रोफेसर ने भारतिय धर्म वैस संस्कृति की मजाक उड़ाई इन्होंने अपने दो-तीन साथियों को लेकर उसको अच्छे से धुन दिया और इसकी वज़ासे इनको रस्टिकेट कर दिया गया बलकि भारत माता की सेवा करना है अतै अपने बड़े भाई को एक पत्र लिखकर इन्होंने सूचन दी कि वे ICS भरति परिक्षाओं को बीच में ही छोड़ रहे हैं मा भारती की सेवा करने के लिए 1921 में वे भारत बंबई पत्तन पर पहुँचे और जाकर सीधे गांधी जी से मिले गांधी जी से पहली मुलाकात में वे ज्यादा प्रवावित नहीं थे फिलाल उन्होंने कांग्रेस को जॉइन कर लिया और एक समाजवादी के रूप में अपनी पहचान बनाई 1928 में लॉड बिरकेनहेट की चुनोती के प्रितियुत्तर में भारतिय सम्विदान इर्मार के लिए बनी समीती में चुने गए इसी समीती के द्वारा चर्चित नहरू रिपोर्ट तैयार की गई थी 1928 में कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी बनाए गए 1937 में इन्होंने आस्ट्रिया की एमली से शेंकिल से विवा किया हालंकि इस विवा को गुप्त रखने के पूरे प्रियास किये गए 1936 के कांग्रेस के हरीपुरा अधिवेशन के ये अध्यक्ष बने जिसमें राष्टिय फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया दुत्तिय विश्वित के दौरान इन्हें कलकता में एलगिन रोड इस्थित निवास में नजर बंद कर दिया गया किंतु नजर बंदी के दौरान ही इन्होंने दाड़ी बढ़ा ली वा एक दिन इंशरेंस एजेंट जियाउदीन पठान का र बहुत मदद की अफगानिस्तान में फिर इन्होंने एक इटैलियन नाम काउंट और्लांडो मेजोटा रखा एवं भेश वदला और रूस पहुँच गए वहां से जर्मनी पहुँचे वा हिटलर से मिले खालंकि ये इटली के तानशा मुसॉलनी से भी भेंट करना चाते थ मुस्तफा कमाल पाशा से भी बहुत प्रभावित थे और चाहते थे कि भारत शीग्र आजाद हो वह कम से कम 20 वर्ष तक अर्थोरिटेरियन शासन के अधीन रहे तो वह बहुत तेजी से तरकी कर सकता है फिलाल हिटर से मिलकर इनोनेस उसके सैने अधिकारी एरविन रोमिल स तीन हजार से अधिक सैनेकों जो की युदबंदत थे कि साहता से फ्री इंडिया लीजन बनाई इसी सैना के दोरा इन्हें नेता जी का उपनाम दिया गया यहां रहने एडॉल फिटलर वा उसके नाजीवात को समर्थन करने जर्मन चिन स्वास्तिक को भारतिये पुरातन सं स्कृति से जोड़कर नाजियों एवं भारतियों को आरेन बंदू बताने आदी के करण वे बाद में जापान जिसकों की फासिस्ट का साथ देने के करण फासिस्ट ही माना जाने लगा था की साहता लेने के करण सुभाष चंदर वोस पर भी फासी वादी वे नाजी समर्थ तक होने के अरोप लगे हालांकि सुभाष वोस का कहना था कि क्योंकि यहूदी यानी जीवस बिटिश का समर्थन कर रहे हैं तो इसलिए उनका नाजियों को समर्थन भी उचित है क्योंकि हमें फिलाल बिटिश से आजाद होना है किन्तु लगबख 16 माँ जर्मनी में बिता अपना की जा चुकी थी माना जाता है कि रास बियारी बोस के बुलावे पर वे एक जर्मन पंडुबवी पर सवार होकर अफरीका के पश्चिमी किनारे किनारे होकर मेडा गासकर पहुँचे जहां इनको लेने के लिए एक जापानी पंडुबवी आई और जून 1943 में सिंग अपने मिशन में उनका सयोग वे आशिरवाद मांगा अपनी मुहिम में उन्होंने अंडमान निकोवार दीप समो पर अधिकार कर लिया वे इनका नाम क्रमशा शहीद दीप वे सुराज दीप रखा इसके बाद उत्तर पूरी भारत में आगे बढ़ते हुए उनकी फौज ने कई महत्पूर जीते हासल की वे जापानी वायुसेनक के एक विमान में सवार होकर वहां के लिए चले किंतु तद्कालीन फौर्मोसा आइलेंड वे आधुनिक ताइवान के आकाश में उनका विमान खराब होने से वे क्रेश हो गया वे नेता जी बुरी तरह से घायल हो गये अस्पताल में इलाज के द लियोनार्ड ए गॉर्डन ने उनके अंतिम समय के वारे में बहुती विस्तार से लिखा है आज जब हम आजादी का अमरतकाल मना रहे हैं तो हमें ऐसे महान वीरों को किरतक गिता के साथ याद करना ही चाहिए जिनकी कुर्बानी वे संगहश्यों से हमें आजाद हवा में सा लेने का मौका मिला तो वीडियो का अंत उन्ही के नार्या के साथ जैहिन